ओम श्यांति आज प्यारे बाब दादा के महावाक्यों में लिया हुआ बारा मैं दोजा उन्नेस के मोडली से होमबर्ग आज प्यारे बाबा ने कहा तुम हो बाबा के बड़े वच्चे वन्शावली के बड़े वच्चे मुखवन्शावली हो और इस पूरे ब्रामन परिवार के बड़े वच्चे हैं और बड़ों का फर्च क्या होता है बड़ों का फर्च सारे परिवार के संभाल करना तो क्या हद का ख्याल रहता है या बेहत का ख्याल बेहत विश्व के हम बड़े बच्चे बाबा के जो इश्वर को पैचाने हुए तो हमारा सारी विश्व की आत्माओं का सारे विष्व के धर्मों के पर ती, शुब भावना चलनी चेहे, कि सब का कल्यान, सब का बला सारे बाबा को पहचान जाएं, ऐसी अंदर शुब भावनाएं चलती रहें चेहे तब बाबा ने आज कहा बच्चे, रहम की भावनाएं, निरंतर, शुब भावनाएं, शुब कामनाएं, तो चेक करें क्या मेरे सामने विश्व की 700 क्रोड आत्माएं रहती हैं, और क्या दिल से कितनी बार उनके लिए संकत बाबा, जो आपको नहीं मिलें, वो आपको पहचा लें, वो भी आपसे वर्षा प्राप्त कर लें, जैसे हमने वर्षा पाया है, ऐसे बाबा वो भी पा लें, मेरे भाई हैं न, सबी को मुक्ती, जीवन मुक्ती का वर्षा दिलाने की गुडविशिद, ये बड़ों का काम, तो ये क्या बड़ों का फर्ज हम निभा रही हैं एक तो बाबा ने ये बड़ों का, बनकर सारी वन्शावली के लिए रहन की भावनाई, आशिरवात की शुब कामनाई, ये बाबा ने का, दूसरा प्यारे बाबा ने आज कहा कि बच्चे, तुम हो सारार की मनों कामनाई पूरण करने वाली काम धीनू, लेकिन सब की मनों क कामनाई पूरण कब कर सकेंगे, जिसको जो चाहिए, वो दे दे में, एक बार बाबा ने कहा था, पानी का प्यासा हो, उसको 36 परकार के भुजन खिला दो, तो संतुष्टी नहीं होगी, तो तुम बिच्चों को भी परक के, इसको शांती चाहिए, इसको खुशी चाहिए, यह दिल्शकस्त है, इसको उत्साहा चाहिए, उमंग उत्साहा चाहिए, यह ज्ञान का प्यासा है, तो ज्ञान चाहिए, हर आत्मा की नवज परक के, उसकी मनों कामना पूरण कर देना, अब बाबा ने कहा, सबकी मनों कामना पूरण करने वाली काम भीन बनो, लेकिन यह क बब बनोगे जब आपकी हद की जो कामनाई हैं वो समात हो जाएं अभी हद की कामनाई हैं और यही बाबा ने आद कितना गहरा कनेक्शन जोड़ा जो काम जीते जगत जीत कहते हैं बाबा ने का ये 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 काम का रूप एक कामनाई होना इच्छाएं होना तो आज बैबा की मुर्ली के उंबर का respect time चेक करें कौन कौन सी इच्छाएं अभी भी सुक्षम में चिपी पड़े हैं हद की इच्छाएं हद की विनाशी प्राप्तियों की इच्छाएं मानिशान की इच्छाएं कौन सी इच्छाएं हैं उनको आज full stop करें बाबा के आंगे अरपन करें बाबा ने का चतुर सुजान को सिर्फ चत्राई खेलते हैं चतुर मन के यह थे बाबा यह सेवा है इसलिए अंदर में इच्छा है तो इसलिए इसको खतम करो फिर बाबा ने का काम देनु बनके सब की मनों कामना पूरण कर पाएंगे फिर बाबा ने कहा अभी तो तुमारा पुज्य सुरूप भी परत्यक्ष होना है और जब पुज्य सुरूप परत्यक्ष होगा तो क्या होगा बाबा ने कहा सब आपके पीछे लग जाएंगे यही है, पुजा कराने वाले नहीं स्वेम पुज्य है, यही है हमारे इष्ट जिनको हम ढूंड रहे थे, इनी से हमारी सारी मनों कामनाई पूरण होंगी, यह है पुज्य सुरूपा, तो बाबा ने मोडली में ऐसा समान जगरत किया, सबका, क्या आगे आने वाला है टाइम, तो एकदम ऐसे मैं तो सुनते सुनते, ऐसा भाविभोर हुआ कि बाबा के ठीकी शर्वद है, मिरुआ मोड मलू का शिकार, आप दाइम बाकियों के लिए हैं, लेकिन तुम बच्चे जो अच्छा पुर्शार्थ कर रहे हैं, अन तुमें तो तुमारे जैजेकार के नारे लग रहे होंगे, और तुमारा पुज्य सुरूप पर ट्यक्ष्च हो जाएगा, लेकिन कसर कहा है, बाबा ने कसर का आज एक तरीका बता है, बस एक चीज खतम कर दो, वो क्या है, मेरा, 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 मेरा संसकार, मेरा सौभाव, कहां से आया मेरा, बाबा कहते हैं, बाब क ये मेरा पन खतम हो गया है, कि आपने संसकार स्वभाव भी बाबा के अरपन कर दिये हैं, और बाबा वो ही करूँगा जो आपका है, वो ही वैसा ही रहूँगा जैसे आपका है, ये हैं बाबा के संसकार स्वभापने संसकार, बाबा और अपने में टेली करते रहो क्या बाबा का बिलकुल ऐसा समस्कार है बाबा प्यार का सागर बाबा की जराबी नफरत किसी के लिए बाबा कभी किसी को टॉंट नहीं करते बाबा हमीशा सब कोखसा दिलाते तो मेरा क्या रोज चल रहा है तो ये बाबा को कभी जलस ही होती, तो मेरे को क्यों होती, ये है बाबा कहते है, बाब के संस्कार, बाबा जैसे सब को उठाने की भावना, सब के लिए good wish है, ऐसे ही मेरे होनी चाहिए, बाबा ने कहा है मेरा मेरा मेरा, खतम करो, इसलिए थोड़ी परत्यक्षता रुपी जब ऐसे अपने संस्कार बनाएंगे, खाली भाशनों से नहीं होगी, बाबा ने कहा भाशन करना भी जरूर है, और भाशन करो तो वो भी कैसा करो, आज बाबा ने वो भी बताया भाशन कैसा करना, भाशन ऐसा करें जो भाशा से भी परह ले जाए, आवाज हो लेकिन आव जब भी कुछ सुनाओ तो जैसे उन्हें लगे एक लहर में लहरा रहे हैं और पहुंच गए कहीं अनभूती में खो जाएं फिर बावा ने का जिसको शांती शक्ती की कभी भी थोड़ी सी अनभूती होगी वो फिर बावा के करीब आजाएगा वो छोड़ेगा नहीं संस्ता क बीकोगी निकट आजाएगा यही तो चाहते है सिकन की भी कोई अनभूती करा दे तो सबसे बड़ी सेवा अनभूती करना और कर Gmail इससे बड़ी कोई सेवा नहीं है तो यह प्यारे बावा ने आज ये तरीका बताया और फिर बावा ने कहा कि बच्चे तुम सब बच्चे क सेवा को भी बाब के आगे समर्पित कर दो फिर भाबा के आगे अर्पित करेंगे तब बनेंगे समर्पित आप तो देखे मैंने समर्पित की मेरी सेवा नहीं सेवा मिल जाए सेवा छूट जाए छूट जाए तो भी नहीं कोई दोख मिल जाए तो भी कोई यह नहीं कि को अप तुन्हें करा नहीं है, और करा भी रहा है, तुछ वह बहुत ही सुंदर बात बताई, कि बच्चे, तुम एक दूसरे को पैचानना सीखो, तुम साधारन आत्मा नहीं हो, बहुत ही महान आत्मा है, इतनी सारी महान आत्मां का संठन जब मदवन में कठा होता है, भावा कहते हैं, कुछ कम बात नहीं है, पूरे कलप में पहली बाव, इसलिए आज से सब भाई बेने, कलास में साधारन दृष्टी से नहीं देखो ये शांती देवी है रेश्मा है विजय बाई है ये फला है ने ने महाना आत्मा बाबा ने का एक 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 भगत है थोड़ा ठका होने दो जब परत्यक्षता होगी तब पता लगेगा अभी तो बाबा ने का दूसरी चीजें भी देखते हो किसमें क्या कमी है फि में विशेष्टाएं भी फिर विशेष्टा से जाने जाएंगे कितनी बड़ी आज बाबा ने स्वें की पैचान कितनी बड़ी कह राए कि तुम कितनी महानात्माएं हो कितनी स्रैष्ठात्माएं हो उन स्रैष्ठात्मा की स्वें को भी उस नजर से देखो औरां को भी उस नजर से देखो ये बाबा ने का और बाबा ने का परत्यक्षता का परत्यक्षता कब होगी परत्यक्षता का जिंडा कब लहाया जाए सब के मुख से निकले यही है यही अभी तो कहते हैं यही है यही है यह बुलंद हो कि यही हैं मिलाने वाले सच्चा रास्ता दिखाने वाले पिता से मिलाने वाले बचाने वाले भी यही है आपलाओं के टाइम में और कोई नजर नहीं आएगा यही है यही है यह कावाद चारों और फैल जाएगा वायर लो जाएगा कि ये ही है सुईत वस्त्रभारी तपस्वी भाईव हैं सोचो तो सही वो टाइम को याद तो करो आज की मुरली तो इतना नशा चड़ाने वाली है अपना वो सुरूप याद दिलाने वाली है क्या होगा प्रत्यक्षता का टाइम एक एक के सामने सेपडों की लाइन लगी होगी तब अबने का यही टाइम है जो संपन मना सकते हो लास्ट टाइम में तो देना ही देना होगा अभी फिर भी पुरशार्थ के द्वारा संपन मनाने की मार्जन है इसलिए आज की मुरली का होमवर सारा दिन अपने में महान आत्मा हूँ दोसरों को भी एक महान आत्मा के दृष्टी से दे आज निश्चे कर ले जो भी ब्रह्मन भी संपर्क में मैंने आज से परतिग्या करें महान आत्मा के रूप में देखना है और जिसको भी मिले उसे कुछ अनभूती जरूर कराएं ये सबसे बड़ा पुन है इस से बड़ा कोई पुन नहीं है ये है आज की मुरली का हुमबर और बड़े होने के नाते सारे विश्व की आत्माईं इमर्ज हो उनके परतिरहम की भावना निकले अच्छा, ओम शांती